Hello guys, welcome to my channel LearnEasyEnglishLanguage. Hello guys, मैं आपका दोस्त Mohad Abuzer. आज हम पढ़ेंगे rainbow eight lesson number 4। Lesson 4 का नाम है A Visit To Cambridge. Cambridge क्या एक यूनिवर्सिटी है। विजिट के माने देखने जाना, मिलने जाना या घूमने जाना। मतलब एक शख्स Cambridge यूनिवर्सिटी में जाता है, अब वो जाकर वो क्या करता है उसे हम पढ़ेंगे। This is the story of a meeting. ये एक कहानी है मिलने की, मीटिंग के माने मिलना। बिटवीन टू, दो लोगों की, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पीपल। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के माने गैर मामूली, असाधारण, जिसको कहते हैं दिग्गज। दो दिग्गजों की मिलने की एक कहानी है। बोथ ऑफ देम, उनमें से दोनों, Differently Abled. Differently Abled एक फ्रेज है जिसके माने होता है हैंडीकैप्ड यानी अपाहिज। स्टेफन हॉकिंस, उसका नाम क्या था पहला शख्स? Stephen Hawking. An astrophysicist. Astrophysicist के माने होता है खगोल शास्त्री, जो स्टार्स के बारे में जानता है, ऐसा साइंटिस्ट जो सितारों के बारे में इल्म रखता है, जिसे कहते हैं माहिर फल्कियात। Who suffers from a form of paralysis. Paralysis के माने लकवा। Who suffers from a form of paralysis मतलब वो एक लकवे की बीमारी को सह रहा था। सफ़र के माने सहना, बर्दाश्त करना। उसको एक लकवा की बीमारी थी। दैट कन्फाइंस हिम, जो उसे सीमित कर देता है, एक जगह कैद कर देता है। किस जगह पे? टू अ व्हील चेयर, एक व्हील चेयर तक ही उसे सीमित कर देता है, यानी वो व्हील चेयर से उठ नहीं पाता था, सिर्फ वहीं पर बैठा रहता था, वहीं से हर एक काम करता था। एंड अलाउज हिम, और उसे इजाज़त देता था। उसकी पैरालिसिस, उसकी लकवा बीमारी उसको क्या इजाज़त देती थी? हिम टू स्पीक, बोलने की। कैसे? Only by punching buttons on a computer. Computer पर पंचिंग बटन के ज़रिए सिर्फ वो क्या बोल सकता था। वो बोलता नहीं था हकीकत में, वो सिर्फ क्या अपने इशारे से बात करता था। Firdaus Kanga, अब अगला आदमी कौन है? Firdaus Kanga, अ राइटर, एक लेखक है, एंड जर्नलिस्ट, पत्रकार है। Who lives and works in Mumbai, जो मुंबई में रहता था और वहीं से काम करता था। Kanga was born with brittle bones. Kanga पैदा हुआ विद ब्रिटल बोन्स यानी कमज़ोर हड्डियों के साथ पैदा हुआ। एंड लाइक हॉकिन, हॉकिन की तरह ये भी था। मूव्स अराउंड इन व्हील चेयर, वो भी व्हील चेयर के ज़रिए से अपने चारों तरफ घूमता था। Cambridge was my metaphor for England. Metaphor के माने रूपक होता है यानी किसी से कंपैरिजन डायरेक्ट करते हैं। Cambridge यूनिवर्सिटी उसके लिए क्या थी? इंग्लैंड की तरह थी। एंड it was strange, और ये अजीब था, दैट कि when I left it, जब मैंने उसे छोड़ा यानी Cambridge यूनिवर्सिटी को, it had becomes altogether something else, उसके लिए पूरी तरह से क्या, ऑल टुगेदर पूरी तरह समथिंग एल्स, कुछ और हो गया था। Because I had met, क्योंकि मैंने मुलाकात की थी स्टीफन हॉकिन there, क्योंकि मैंने वहाँ स्टीफन हॉकिन से मुलाकात की थी। मुलाकात के बाद सारी चीज़ें क्या एकदम तब्दील हो गई थी। It was on a walking tour, इसको टूर नहीं पढ़ेंगे, इसको टूआ पढ़ेंगे। Through Cambridge that the guide mentioned Stephen Hawking, mention के माने जिक्र करना। It was on a walking tour, ये एक चलने वाला सफ़र था, यात्रा थी। थ्रू Cambridge, Cambridge यूनिवर्सिटी में, दैट द गाइड, कि गाइड जो उसके साथ गाइड था, मेंशन जिक्र किया, बात बताया किसके बारे में, स्टीफन हॉकिन, स्टीफन हॉकिंस के बारे में। पुअर मैन, बेचारा आदमी, who is quite disabled now, who is quite जो बिल्कुल अब क्या है, डिसेबल्ड है, अपाहिज हो गया है, किसी काम का नहीं रहा है। Though he is a worthy, फिर भी वो क्या था, वर्दी के माने काबिल था, योग्य, वो एक योग्य था, किसके योग्य था, सक्सेसर, उत्तराधिकारी के योग्य था, वारिस के योग्य था, किसके, to Isaac Newton. Isaac Newton, Isaac Newton असल में एक साइंटिस्ट था जिसने ग्रेविटी की खोज की थी। उसका इल्म के हिसाब से स्टीफन हॉकिंस को उसका सक्सेसर, उसका उत्तर उत्तराधिकारी बनाया गया। ठीक है। हुज चेयर, जिसकी कुर्सी, he has at the university, जिसकी कुर्सी पर उस वक्त ये यूनिवर्सिटी पर था, यानी उसके पद पर अब इस वक्त कौन था, इसाक न्यूटन की जगह अब था स्टीफन हॉकिंस, यानी यूनिवर्सिटी में उसके ओहदे पर था। एंड I started, और मैंने शुरू किया, because I had quite forgotten, मैं बिल्कुल भूल चुका था, that this most brilliant and completely paralysed astrophysicist, क्या भूल गया था कि दिस मोस्ट ब्रिलियंट, ये बहुत ज़हीन शख्स, एंड कम्प्लीटली पैरालाइज्ड, पूरी तरह से लकवा मारा हुआ शख्स, एस्ट्रोफिजिस्ट जो क्या तारों के बारे में इल्म रख, इल्म रखता है, द ऑथर, लेखक है किसका, a brief history of time, एक उसने एक किताब लिखी थी स्टीफन हॉकिंस ने, a brief history of time, one of the biggest, जो सबसे बड़ी थी क्या, बेस्ट सेलर्स, बेची जाने वाली ईवर किताब, वो क्या थी, एक किताब थी जो सबसे ज़्यादा कभी बेची गई थी। लिव्ड हियर, यहाँ रहता था, यानी स्टीफन हॉकिंस यहाँ इस जगह पर रहता था, मैं बिल्कुल भूल चुका था। उसने एक किताब लिखी थी a brief history of time, जो सबसे ज़्यादा बेची जाने वाली किताब कभी थी एक वक्त में। When the walking tour was done, जब चलने वाला सफ़र ख़त्म हो गया, I rushed to a phone booth and, और मैं एक फ़ोन बूथ की तरफ जल्दी से गया।
Almost tearing the cord so it could reach me outside, लगभग तार क्या था, कॉर्ड के माने तार, जो फ़ोन में तार लगा होता है, टीयरिंग टूटने ही वाला था, so it could reach me outside, फिर जाकर वो मुझ तक बाहर पहुंचा, यानी वो बाहर बैठा रहा होगा चेयर पे, और जो फ़ोन जो पीसीओ हमने देखी है उसी तरह की पीसीओ रही होगी, वो बाहर से वो सोच रहा होगा बात कर लूँ, लेकिन वो तार क्या छोटा था, बहुत ही मुश्किल से उसके पास पहुंचा। फोन्ड स्टेफन हॉकिंस हाउस, मैंने क्या फ़ोन किया स्टेफन हॉकिंस के यहाँ। देयर वाज हिज असिस्टेंट, वहाँ उसका क्या था, मददगार, उसका सहायक था, ऑन द लाइन फ़ोन पर। एंड आई टोल्ड हिम, मैंने उससे कहा, I had come in a wheelchair from India, मैं हिंदुस्तान से व्हील चेयर के ज़रिए यहाँ आया हूँ। क्या करने आया हूँ? टू राइट अबाउट, लिखने, माई ट्रैवल्स, मेरी यात्रा, इन ब्रिटेन, जो मैं ब्रिटेन में यात्रा करूँगा, जो सफ़र करूँगा उसके बारे में लिखूँगा। ब्रैकेट्स वाला देख लेते हैं। परहैप्स, शायद, ही थॉट, उस आदमी ने सोचा हो, आई हैड प्रोपेल्ड, प्रोपेल्ड के मान धक्का देना, मैं धक्का देते हुए, माई सेल्फ खुद से, ऑल द वे पूरे रास्ते में यहाँ आया हूँ, धक्का देते हुए व्हील चेयर के ज़रिए यहाँ आया हूँ और ब्रिटेन के बारे में लिखूँगा। I had to see Professor Hawking, मुझे प्रोफेसर हॉकिन से मिलना है। Even ten minutes would do, दस मिनट भी क्या चलेगा, हाफ एन आवर, आधा घंटा। ही सेड, उसने कहा, from three thirty to four, साढ़े तीन बजे से चार बजे आप उससे मिल सकते हैं। किससे? प्रोफेसर हॉकिन से। एंड सडनली, और अचानक, I felt weak all over, मुझे क्या पूरी बदन में क्या कमज़ोरी महसूस हुई। Growing up disabled, growing up के माने बड़ा होना, डिसेबल्ड माजूर शख्स यानी अपाहिज की हालत में बड़ा होना। You get fed up, fed up के माने थकना, आप थक जाते हो, विद पीपल लोगों से, asking you to be brave, क्योंकि वो आपसे कहते रहते हैं कि बहादुर बनो बहादुर बनो। एज इफ़ मानो ऐसा कि क्या, you have a courage account, आपके पास हिम्मत का साहस का एक अकाउंट खोल रखा आपने, ऑन विच जिस पर, यू आर टू जिस पर आप क्या बहुत ज़्यादा लेज़ी हैं, बहुत ज़्यादा काहिल हैं, सुस्त हैं। To draw a cheque, draw के माने निकालना, यानी आपके पास हिम्मत साहस का एक अकाउंट है, बैंक अकाउंट है, आप उससे निकालने से बच रहे हैं, बहुत काहिली दिखा रहे हैं। द ओनली थिंग, सिर्फ एक चीज़, दैट मेक्स यू जो आपको बनाता है स्ट्रॉन्गर मजबूत, इज़ सीइंग समबडी कि किसी को देखना, लाइक यू आपकी तरह, यानी सिर्फ एक सी चीज़ आपको मजबूत बना सकती है अगर आप अपनी तरह के एक शख्स कोई अपाहिज देखते हैं। अचीविंग समथिंग, वो शख्स कुछ पा रहा है, अचीव के माने पाना, कुछ पा रहा है, क्या पा रहा है, ह्यूज बहुत बड़ी चीज़ पा रहा है, यानी अपनी ज़िंदगी में वो बहुत बड़ा काम कर लिया है, उस चीज़ को देखकर आप क्या आपके अंदर मजबूती पैदा होती है, आपके अंदर खुशी पैदा हो जाती है। Then you know, तब उसके बाद आप जानते हैं, हाउ मच इज़ पॉसिबल, कितना संभव है इस दुनिया में, कितनी चीज़ें संभव हैं। एंड यू रीच, और आप पहुंचते हैं, आउट फर्दर, उससे भी आगे, देन यू एवर थॉट, जो आपने सोचा है, यू कुड, जो आप कर सकते हैं। यानी उस शख्स को देखने के बाद आपको लगता है कि बहुत सी चीज़ें दुनिया में हैं जो हम कर सकते हैं, पॉसिबल है। उसके बाद आप वो चीज़ें पा जाते हैं जो आपने कभी सोची नहीं है। आई हैवंट बीन ब्रेव, मैं बहादुर नहीं रहा हूँ। Said his disembodied computer voice, उसकी जो कंप्यूटर की आवाज़ थी, बिना जिस्म की आवाज़ थी, जो उसने कहा। द नेक्स्ट आफ्टरनून, अगली दोपहर, I have had no choice, मेरे पास कोई ऑप्शन, कोई चॉइस नहीं थी। यानी मैं बहादुर नहीं रहा हूँ, मेरी ये मजबूरी है कि मुझे ऐसा रहना पड़ा, क्योंकि वो पहले ठीक था, उसके बाद उसे ये बीमारी लगी थी। श्योरली, यकीनन, आई वांटेड टू से, मैं कहना चाहता था, यानी लेखक। लिविंग क्रिएटिवली, सृजनात्मक तरीके से रहना, क्रिएटिवली के माने सृजनात्मक, तख्लीकी सलाहियत, यानी एक शख्स कोई चीज़ बना सकता है। With the reality of his disintegrating body was a choice, यानी एक शख्स जो जिसकी बॉडी क्या टूट रही है, डिसइंटीग्रेटिंग, ख़त्म हो रही है धीरे धीरे, क्या वो इस तरह रह सकता है, उसकी एक चॉइस हो सकती है? एक सवाल पूछना चाहता था। बट आई केप्ट क्वाइट, लेकिन मैं शांत रहा, खामोश रहा। क्वाइट के माने शांत, खामोश। बिकॉज, क्यों खामोश रहा? क्योंकि I felt guilty every time, मैं हर वक्त अपने आप को एक कसूरवार, एक गुनाहगार, एक मुजरिम महसूस कर रहा था। आई स्पोक टू हिम, जब उससे बातें करता था। क्यों? फोर्सिंग हिम टू रिस्पॉन्ड, क्योंकि मैं उसे फोर्स कर रहा था, जवाब देने के लिए मजबूर कर रहा था। There he was tapping at the little switch in his hand, वहाँ वो क्या कर रहे थे? टैप दबा रहे थे। क्या दबा रहे थे? लिटिल स्विच, छोटी सी बटन थी, इन हिज हैंड, जो उनके हाथों में थी। Trying to find the words, कोशिश कर रहे थे शब्द को पाने की, ऑन हिज कंप्यूटर, अपने कंप्यूटर पर। With the only bit of movement left to him, bit के माने थोड़ा सा, मूवमेंट के माने हरकत, लेफ्ट के माने बची हुई, यानी जो उनकी थोड़ी सी हरकत हाथों में बची हुई थी उसके ज़रिए से वो कंप्यूटर के बटन को दबा रहे थे और एक शब्द पाने की कोशिश कर रहे थे। हिज लॉन्ग, उनकी लंबी, pale fingers, pale fingers means यानी पीली पड़ी हुई उंगली, यानी जिसमें खून नहीं रहेगा वो चीज़ क्या बन जाएगी, पीली हो जाती है। Every so often, every so often bar bar, his eyes, उनकी आंखें, वुड शट, बंद हो जाती थी, इन फ्रस्ट्रेटेड एग्जॉशन, एग्जॉशन के माने थकी हुई, फ्रस्ट्रेटेड के माने अफसोस, हताश, यानी हताश अफसोस हुई आंखें हर वक्त क्या बंद हो जाती थी। एंड सिटिंग अपोजिट हिम, और उनके सामने बैठकर, I could feel his anguish, मैं उनकी परेशानी को महसूस कर सकता था, क्योंकि लेखक भी उसी तरह का था।
द माइंड बॉयंट, बॉयंट के माने ज़िंदा दिल, खुश मिजाज, लाइट हार्टेड जिसको कहते हैं। माइंड बॉयंट विथ थॉट्स, यानी जो उनका जहन था वो क्या था, बहुत खुश मिजाज था। विथ थॉट्स, सोचों के साथ क्या था, भरा हुआ था। दैट केम आउट, जो बाहर आते थे, इन फ्रोज़न फ्रेजेस, जमे हुए फ्रेज के साथ। फ्रेज कहते हैं ग्रुप ऑफ words को कहते हैं। एंड उनके जो शब्द उनके मुंह से कंप्यूटर के ज़रिए से निकलते थे, फ्रोज़न थे, बिल्कुल जमे हुए थे। बहुत दिनों से वो अंदर रखे थे फ्रिज की तरह, और बहुत दिन बाद वो क्या बाहर आ रहे थे, इसलिए उसे कहते हैं फ्रोज़न फ्रेजेस। उनके जो शब्द थे जमे हुए थे। एंड सेंटेंसेस, और उनके जो वाक्य थे स्टिफ, कठोर थे, एज कॉप्सेस, जैसे मुर्दे होते हैं, मुर्दे की तरह उनके जो सेंटेंसेस थे एकदम जमे हुए थे, क्योंकि वो कंप्यूटर के ज़रिए से बात करते थे और उस कंप्यूटर के अंदर कोई फीलिंग्स, कोई इमोशंस नहीं था, वो सिर्फ आवाज़ थी एक, ठीक है। अ लॉट ऑफ पीपल, बहुत से लोग, सीम मालूम पड़ता है, टू थिंक वो सोचते हैं, दैट डिसेबल्ड पीपल, लाचार, मजबूर, अपाहिज शख्स, आर क्रॉनिकली सदियों से, ज़माने से, अनहैप्पी नाखुश होते हैं। वो क्या, जब से वो रहते हैं तब से वो क्या हमेशा नाखुश ही रहते हैं। ये एक ज़माने की बात है, ये नहीं कि नई बात है, ये सदियों से होता चला आ रहा है। I said, मैंने कहा, I know that is not true myself, मैंने खुद से कहा ये चीज़ें सही नहीं है, क्योंकि मैं भी एक अपाहिज हूँ, मैं जानता हूँ इसके बारे में। Are you often laughing inside, क्या आप अक्सर अपने अंदर हंसते हैं? मैंने किससे कहा, स्टीफन हॉकिंग से। अबाउट थ्री मिनट्स लेटर, तीन मिनट के बाद, ही रिस्पॉन्डेड, उसने जवाब दिया, आई फाइंड इट एम्यूजिंग, मैं इसे एम्यूजिंग पाता हूँ, यानी हास्यप्रद, मज़ाहिया पाता हूँ। व्हेन पीपल, जब लोग पैट्रोनाइज मी, मुझे लोग संरक्षण देते हैं, मेरी हिफाजत करते हैं या मेरी मदद करते हैं, मैं इसे क्या एक मज़ाहिया पाता हूँ, हास्यप्रद। एंड डू यू फाइंड, और क्या आप पाते हैं, इट एनॉइंग, एनॉय के माने परेशान करना, तकलीफ़ पहुँचाना, अजियत देना या सताना। क्या आप इसे अजियत देता हुआ पाते हैं, परेशान करता हुआ पाते हैं? व्हेन समवन, जब कोई, लाइक मी, मेरी तरह, comes and disturbs you in your work, मेरी तरह कोई शख्स आता है और आपके कामों में खलल डालता है, आपको परेशान करता है, क्या आप इसे सताता हुआ पाते हैं? द आंसर फ्लैश्ड, जवाब क्या स्क्रीन पर फ्लैश हुआ? यस, हाँ। देन ही स्माइल, तब वो मुस्कुराया। हिज वन वे स्माइल, एक तरफ की मुस्कुराहट, यानी उसको पैरालाइज्ड यानी लकवा फालिज की बीमारी थी, थी उसको उसकी पूरी बदन क्या थी, काम नहीं कर रही थी, हरकत नहीं कर रही थी, सिर्फ उसका एक तरफ का गाल जो था वो मुस्कुराया। एंड आई न्यू, और मैं जानता था, विदाउट बीइंग सेंटिमेंटल, बिना सेंटिमेंटल हुए, बिना भावुक हुए, बिना हसास हुए, और सिली, बिना पागल हुए, क्या, दैट आई वाज लुकिंग, मैं देख रहा था, at at one of the most beautiful man in the world, मैं क्या देख रहा था, सबसे खूबसूरत शख्स को इस दुनिया में जो है वो मेरे सामने क्या बैठा हुआ है।
A first glimpse of him is shocking. Glimpse के माने झलक। उसकी पहली झलक क्या थी? एक शॉकिंग थी, हैरत ज़दा कर देने वाली थी। क्यों? बिकॉज, क्योंकि he is like a still photograph, क्योंकि वो अब भी एक क्या एक फ़ोटोग्राफी की तरह लग रहा था। एज इफ़ मानो ऑल दोज पिक्चर्स, उनकी वो सारी तस्वीरें, ऑफ हिम उनकी, इन मैगजीन्स जो मैगजीन में थी, एंड न्यूज़पेपर्स और अखबारों में थी, हैव टर्न्ड तब्दील हो गई हैं, थ्री डायमेंशनल, थ्री डायमेंशनल तस्वीर में, पिक्चर्स में बदल गई। थ्री डायमेंशनल जो मैथमेटिक्स पढ़े वो जान रहे होंगे, यानी जिसमें लंबाई, ऊंचाई, चौड़ाई, गहराई वगैरह सब आप माप सकते हैं, उसे कहते हैं थ्री डायमेंशनल। यानी वो एक्चुअल में आपके सामने फिगर में, एक सॉलिड फिगर में आपके सामने रखी हुई है जिसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर राइटर अब उसके जिस्म के बारे में बता रहा था कि उसका जिस्म कैसा था। देन यू सी, तब आप देखते हैं द हेड ट्विस्टेड साइडवेज, उसका जो सर था ट्विस्टेड मुड़ा हुआ था, टेढ़ा मेढ़ा था, साइडवेज एक तरफ का, इनटू अ स्लम, स्लम के माने झुकना या मुड़ना या गिरना, इसके कई माने आते हैं। उसका जो सर था एक तरफ झुका हुआ था, इनटू अ स्लम एक तरफ गिरा हुआ था, यानी एक तरफ उसका सर दाहिनी साइड क्या था, झुका हुआ था। आप फोटो में उसका देख सकते हैं। द टोर्सो, टोर्सो के माने धड़ होता है, जो उसका धड़ था, उसके बॉडी थी क्या थी, शरंक, सिकुड़ी हुई थी। कहाँ सिकुड़ी हुई थी? Inside the pale blue shirt, inside अंदर किसके, पेल ब्लू शर्ट, पीली और नीली जो शर्ट थी उसके अंदर उसका जो धड़ था छुपा हुआ था। द वेस्टेड लेग्स, जो उनकी टांगें थी क्या वेस्टेड ख़राब हो गई थी। You look at his eyes, जब आप उनकी आंखों में देखते, विच कैन स्पीक, जो बोल सकती हैं। स्टिल, स्टिल के माने अब भी या शांत, जो शांत थी क्या अब भी बोल सकती थी। And they are saying something huge, और वो कुछ बड़ा कह रही थी। एंड अर्जेंट, जो क्या बहुत अर्जेंट था, तत्काल था, यानी बहुत ज़रूरी था। इट इज़ हार्ड, ये बहुत कठिन है। टू टेल वाट, वो क्या कहना चाहते थे, यह कहना बहुत मुश्किल है कि वो क्या कहना चाहती थी उनकी आंखें। बट यू आर शेकन, लेकिन आप हिला दिए जाते हैं। बिकॉज, क्योंकि यू हैव सीन समथिंग, आप कुछ ऐसा देख लेते हैं, यू नेवर थॉट, जिनको आपने कभी नहीं सोचा, कुड बी सीन, कि आप देख सकते हैं। जब आप उन्हें देखते हैं तो आपको झिझोर दिया जाता है, आपकी बदन, यानी आप हैरत ज़दा हो जाते हैं कि आपने क्या देख लिया है जिनको आपने कभी सोचा नहीं था। What do you think is the best thing about being disabled? What do you think, आप क्या सोचते हैं, आप क्या मानते हैं, इज़ द बेस्ट थिंग, सबसे अच्छी चीज़ क्या है, अबाउट बीइंग डिसेबल्ड, अपाहिज, लाचार, मजबूर होने में सबसे अच्छी चीज़ें आप क्या देखते हैं। I had asked him earlier, मैंने उनसे पहले ही पूछ लिया था।
I don't think, मैं नहीं मानता, देयर इज़ एनीथिंग, यहाँ कुछ भी, गुड अबाउट बीइंग डिसेबल्ड, यानी अपाहिज लाचार होने में कुछ भी अच्छा मैं नहीं पाता। I think I said, मैं भी मानता हूँ, मैंने कहा। यू डू डिस्कवर, आप खोज सकते हैं, हाउ मच काइंडनेस, कितनी दयालुता, कितनी रहमदिली, there is in the world, इस दुनिया में है, क्योंकि आप अपाहिज हैं, आप ये देख सकते हैं कि दुनिया में कितनी मोहब्बत बची हुई है। यस ही सेड, हाँ उसने कहा। उसके बाद उसने क्या कहा? इट वाज अ डिसएडवांटेज, ये एक नुकसान है, इसमें एक कमी है, किसमें? ऑफ हिज वॉइस सिंथेसाइज़र, इस उसकी जो सिंथेसाइज़र मशीन थी जो कंप्यूटर में बोलती थी आवाज़, दैट इट कुड कन्वे, जो कह कन्वे कर सकती थी, यानी कह सकती थी, कन्वे के माने कहना, जो कहती थी बातों को, नो इन्फ्लेक्शन, बिना उतार चढ़ाव के, नो शेड्स और टोन, यानी उसमें कोई उतार चढ़ाव नहीं था, उसमें कोई फीलिंग्स इमोशन नहीं था। अगर वो गुस्से में बोल रहा हो, मोहब्बत में बोल रहा हो, तो उसकी ये फीलिंग्स उसमें कंप्यूटर की आवाज़ में नहीं थी। वही कहना चाहता था, उसमें एक यही खामी थी, डिसएडवांटेज, यही नुकसान था उसमें। And I could not tell, और मैं नहीं कह सकता था, हाउ इंथुजियास्टिकली, कितनी उत्साहपूर्ण, कितनी खुशी से, ही एग्रीड विद मी, वो मेरे साथ एग्री था, यानी मेरे साथ सहमत था। एवरी टाइम, हर वक्त, आई शिफ्टेड, मैं बैठता था, इन माई चेयर, अपनी कुर्सी पर, और या टर्नड माई रिस्ट, अपनी कलाई को मोड़ता, टू वॉच द टाइम, घड़ी में क्या टाइम देखने के लिए, कितना टाइम हुआ अभी, आधा घंटा हुआ कि नहीं। I wanted to make every one of all thirty minutes count, मैं हर एक तीस मिनट को क्या गिनना चाहता था, एक एक मिनट को। I felt a huge relief, मैंने एक क्या लंबी राहत महसूस की, एंड एक्सिलरेशन, खुशी महसूस की, in the possibilities of my body, जितनी मेरे बदन में मुमकिन था कि मैं खुशी महसूस कर सकूं उतना मैंने खुशी महसूस किया। हाउ लिटिल इट मैटर्ड, कितना छोटी बात है, कितनी छोटी बात है। देन, तब, that I would never walk, कि मैं क्या चल नहीं सकता था, मेरी बस इतनी छोटी सी बात थी, और इवन स्टैंड, या खड़ा नहीं हो पाता था, जबकि स्टीफन हॉकिंग सिर्फ बैठा ही रहता था। मैं लिख पढ़ सकता था, बोल सकता था, थोड़ा बहुत चल भी सकता था, क्योंकि मुझे सिर्फ हड्डियों की छोटी बीमारी थी, जो ब्रिटल बोन्स थी, जो क्या मेरी हड्डियाँ कमज़ोर हो गई थी। आई टोल्ड हिम, मैंने उनसे कहा, how he had been an inspiration beyond cliche for me, कि आप मेरे लिए क्या एक इंस्पिरेशन है, प्रेरणा देते हैं, आप मुझे मुतासिर करते हैं, बियॉन्ड क्लेशे। क्लेशे के माने एक घिसा पिटा वर्ड जो सदियों से बोला जा रहा हो, यानी आप एक सिर्फ फ़िक्रा नहीं है, यानी मेरे लिए आप एक एग्जाम्पल है। मैंने आपको अपने सामने देखा, आपने मुझे इंस्पायर किया, यानी आपने मुझे प्रेरणा दी। एंड श्योरली, और यकीनन, फॉर अदर्स, दूसरों के लिए भी आप क्या एक इंस्पिरेशन का सोर्स हैं। Did that thought help him, क्या ये थॉट, जो ये सोच है आपको मदद देती है कि आप लोगों को इंस्पिरेशन देते हैं, कि आप इससे खुश हो जाते हैं?
इसको हम क्लीशे पढ़ेंगे, जिसको हम इंशाअल्लाह कभी लिटरेरी डिवाइस जब पढ़ेंगे उसको मैं डिटेल में आपको समझाऊंगा कि क्लीशे क्या होता है। नो ही सेड, उसने कहा नहीं। आई थॉट, मैंने सोचा, हाउ फूलिश, कितना बेवकूफ़ मैं हूँ। आई वाज टू आस्क, जो मैंने पूछा था। व्हेन योर बॉडी, जब आपकी बदन, इज़ अ क्लास्ट्रोफोबिक, क्लास्ट्रोफोबिक के माने बंद जगह से डरना, यानी आपकी बॉडी क्या एक बंद जगह है, यानी एक रूम की तरह जो चारों तरफ से क्या बंद है। एंड द वॉल्स, और जो उनकी दीवारें हैं, आर ग्रोइंग नैरोवर, जो बढ़ रही हैं, ग्रो के माने बढ़ना, नैरोवर के माने तंग होना, जो धीरे धीरे तंग होती जा रही हैं, छोटी होती जा रही हैं उनकी दीवारें, डे बाय डे डेली, यानी रोज़ाना उसकी दीवारें क्या तंग होती जा रही हैं। उसकी जो बदन थी क्लास्ट्रोफोबिक रूम की तरह थी, यानी उसकी जो दीवारें थी डेली क्या छोटी होती चली जा रही थी, नैरो, और जिस जिस तरह उसका बदन क्या था डेली सिकुड़ रहा था। It does not do much good to know, ये जानकर ज़्यादा अच्छा नहीं लगता क्या, दैट देयर आर पीपल, कि लोग आउटसाइड बाहर जो हैं, स्माइलिंग मुस्कुराते हैं, विद एडमिरेशन, और आपकी तारीफ़ें करते हैं। क्यों? To see you breathing still, to see you breathing still, कि आप अब भी क्या सांसें ले रहे हैं, यानी आप अब भी ज़िंदा हैं, लोग आपकी तारीफ़ कर रहे हैं, ये जानकर आपको खुशी ज़्यादा नहीं होती है। Is there any advice you can give disabled people, क्या आप कोई सलाह देना चाहते हैं अपाहिज को, यानी हैंडीकैप्ड लोगों को, something that might help make life better, जिससे उनकी ज़िंदगी बेहतर होने में उनको मदद मिले। कोई ऐसी एडवाइस दे जिनसे उनकी ज़िंदगी क्या बेहतर हो जाए थोड़ा बहुत। They should concentrate on what they are good at, उनको ध्यान देना चाहिए एक जगह, या उनको एक जगह पर फोकस करना चाहिए जिन चीज़ों में वो क्या बेहतर हैं, यानी जिन चीज़ों में वो बेहतर उनको वही काम करना चाहिए, ना कि कोई दूसरा। ये किसने कहा? स्टीफन हॉकिंस ने। The half hour was up, आधा घंटा ख़त्म हो चुका था। I think I have annoyed you enough, मैं मानता हूँ कि मैंने आपको काफ़ी तंग किया है। ये किसने कहा? राइटर ने। आई सेड ग्रीनिंग, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। थैंक यू फॉर, शुक्रिया टाइम देने के लिए। आई टच्ड हिज शोल्डर, मैंने उसका क्या कंधा छुआ। एंड व्हील्ड आउट, और क्या अपनी जो चेयर थी, कुर्सी थी, उस पर बैठा और व्हील्ड आउट बाहर गया। इनटू द समर इवनिंग, जो गर्मी का मौसम था, शाम में मैं बाहर चला गया, उसके कंधे को छुआ और बाहर चला गया।
Firdaus Kanga, इस कहानी को लिखने वाले कौन थे? Firdaus Kanga थे। उन्होंने एक बुक लिखी थी फ्रॉम हीवन ऑन व्हील्स, उसी से ये लिया गया है। यानी फ्रॉम हीवन जन्नत से, ऑन व्हील्स पहिए पर, यानी वो जिस कुर्सी पर बैठे थे वो क्या थी? व्हील चेयर थी, उसी पे बैठ के वह कहाँ गए थे? जन्नत गए थे। वही लिखे फ्रॉम हीवन ऑन व्हील्स। आइए एक्सरसाइज देख लेते हैं। Thank you so much.